नमस्कार, nakshtra duniya चैनल में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। मित्रों, आज के वीडियो में हम बात करेंगे शनि ग्रह की कुछ विशेष स्थितियों के विषय में। आज के वीडियो के माध्यम से आप प्रमुख रूप से ये समझ पाएंगे कि कुंडली में उच्च के शनि ज़्यादा सुफलदायी हैं या फिर नीच राशि के शनि ज़्यादा सुफलदायी हैं, यानी उच्च के शनि और नीच के शनि में एक तुलनात्मक अध्ययन आज के वीडियो में हम करेंगे। इसके अलावा शनि की दृष्टियों के फल किस प्रकार से होते हैं इसको भी समझने का प्रयास करेंगे, यानी शनि की दृष्टियां किन स्थितियों में अच्छा फल देती हैं और किन स्थितियों में अच्छा फल नहीं देती, यानी कौन से वह ग्रह हैं जो ये निर्धारित करेंगे कि शनि की दृष्टि शुभ फलदायी बनेगी अथवा नहीं बनेगी। इसके अलावा शनि और मंगल की स्थितियों में भी आज के वीडियो में हम तुलनात्मक अध्ययन करने वाले हैं। शनि ग्रह अन्य ग्रहों के साथ जैसे कि चंद्रमा, सूर्य, मंगल, बुध, गुरु, शुक्र, राहु और केतु, इन ग्रहों के साथ यदि युति बनाते हैं तो किस प्रकार के फल देखने को मिलते हैं। शश महापुरुष योग यदि आपकी कुंडली के अंदर बन रहा है तो ये शश महापुरुष योग आपको अच्छा फल दे पाएगा या नहीं दे पाएगा, इसे भी जानेंगे। साढ़े साती यदि आपकी कुंडली में आपको लग रही है तो क्या वह आपको प्रभावित करेगी, तो प्रभावित करेगी तो शुभ फल देगी या अशुभ फल देगी, इस पर भी चर्चा आज के वीडियो में हम करेंगे। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें, वीडियो ज्ञानवर्धक लगे तो लाइक भी करें। आइए शुरू करते हैं। मित्रों, शनि ग्रह का नाम सुनकर मन में अक्सर एक भय व्याप्त हो जाता है, क्या शनि ग्रह हमारी कुंडली में शुभ फलदायी बनेंगे या नहीं बनेंगे। ध्यान रखें कि शनि ग्रह के फल कर्मों के ऊपर ज्यादातर निर्भर करते हैं। इसके अलावा यदि आपकी कुंडली में शनि ग्रह की स्थिति शुभ हो तो जीवन में ये उच्चता प्रदान भी करते हैं, यानी जीवन को शून्य से लेकर शिखर तक की यात्रा पहुंचाने में, यात्रा करवाने में और उन्नति दिलवाने में विशेष सहायता प्रदान करते हैं। इसके अलावा कई बार ऐसा देखा गया है कि नीच राशि के शनि महाराज यदि आपकी कुंडली के अंदर हैं तो वह भी उच्च तरक्की देने में सक्षम हो पाते हैं, लेकिन उसके लिए कुछ विशेष स्थितियों पर हमें ध्यान देना होगा, जिस पर चर्चा अभी हम आगे करेंगे। आज के वीडियो में आप ये भी जानेंगे कि शनि ग्रह यदि नीच राशि का हो जाए तो वह कौन सा ग्रह है जिसे बलवान करने पर या उसकी स्थिति शुभ होने पर आपको नीच के शनि भी अच्छा फल प्रदान करते हैं, वह भी हम उदाहरणों के माध्यम से देखेंगे। यानी शनि ग्रह यदि नीच राशि के हो तब भी अच्छे फल देते हैं, और इसके अलावा यदि ये उच्च राशि के हो जाए तो ये उच्च राशि के शनि अच्छा फल देंगे या नहीं देंगे, इसे भी देखना जरूरी हो जाता है। तो आइए शुरू करते हैं। मित्रों, यदि किसी जातक की कुंडली में शनि ग्रह नीच अवस्था के बैठ जाएं तो ये आवश्यक नहीं है कि शनि ग्रह नीच के होने पर अशुभ फल ही प्रदान करेंगे। ये चीज कुछ बातों पर निर्भर करेगी। आइए उदाहरण के माध्यम से चीजों को समझते हैं। देखिए, ये कुंभ लग्न की कुंडली मैंने यहाँ पर ली हुई है। अब कुंभ लग्न की कुंडली में क्योंकि शनि ग्रह द्वादश भी बनते हैं और साथ साथ बनते हैं लग्नेश। अब क्योंकि लग्नेश हैं तो दशा अंतर्दशा के दौरान सामान्यतः ही अच्छा फल देंगे, ऐसा हम विचार करते हैं। अब क्योंकि शनि ग्रह नीच राशि के होकर बैठे हुए हैं, अब बैठे कहाँ पर हैं? पराक्रम भाव के अंदर नीच राशि के होकर बैठे हुए हैं। लेकिन शनि ग्रह अपनी दशा अंतरदशा के दौरान जातक को अच्छा फल देंगे। आपको यहाँ पर यह भी देखना होगा कि मंगल की स्थिति क्या है, क्योंकि मंगल की स्थिति पर यह काफी हद तक निर्भर करेगा कि शनि ग्रह अपनी दशा अंतरदशा के दौरान अच्छा फल देंगे या नहीं देंगे, या शनि ग्रह सुफलदायक बनेंगे या नहीं बनेंगे। देखिए, शनि ग्रह क्योंकि यहाँ पर लग्नेश होकर नीच राशि के पराक्रम भाव के अंदर हुए हैं। इसके अलावा मंगल की हम बात करें तो मंगल की स्थिति यहाँ पर शुभ हो गई है, यानी मंगल ग्रह स्वगृही होकर कुंडली के दसम भाव के अंदर बैठ गए हैं। अब ये शनि ग्रह जातक को अपनी दशा अंतरदशा के दौरान विशेष रूप से सुफलदायी ग्रह बनेंगे। क्यों बनेंगे? देखिए, क्योंकि शनि ग्रह जिस भाव में बैठते हैं उस भाव में वृद्धि करते हैं, ऐसा हम जानते हैं। अब शनि ग्रह क्योंकि पराक्रम भाव के अंदर बैठे हुए हैं तो सीधी सीधी बात है कि जातक के पराक्रम को बढ़ाने वाले ये माने जाएंगे, क्योंकि ये नीच राशि के हो गए हैं। तो ध्यान देने वाली बात यह है कि आपको लापरवाही नहीं रखना है। अब शनि ग्रह क्योंकि लग्नेश होकर नीच राशि के हुए हैं तो लग्नेश होकर जब ग्रह नीच राशि का हो जाता है, जिस भाव में होता है उस भाव को हमें देखना होता है कि वहां पर राशि कौन सी लिखी है। अब राशि लिखी यहाँ पर एक, अब जो कि मंगल की राशि, मंगल स्वगृही होकर दसम भाव में स्वगृही होकर बलवान होकर बैठे हुए हैं, तो शनि दशा अंतर्दशा के दौरान सुफलदायी ग्रह बनेंगे। लेकिन विशेष बात यह है कि शनि ग्रह की महादशा में जब अंतर्दशाएं आपको देखनी होगी, यानी शनि ग्रह की महादशा में जो अंतर्दशाएं आएंगी, यदि वह शत्रु राशि की अंतर्दशाएं आती हैं तो ऐसी परिस्थिति में यहाँ पर हम ध्यान देने की बात है कि हम मंगल की बात नहीं कर रहे हैं, शनि की दशा में, महादशा में जब अंतर्दशाएं किसी शत्रु राशि वाले ग्रह की आती हैं तो विषय वह विशेष रूप से कष्टकारी हो सकती है। जैसे कि कुंभ लग्न की कुंडली में गुरु ग्रह की बात करें तो ये यहाँ पर अकारक ग्रह बनते हैं। अब शनि की दशा में, इस नीच राशि के शनि की दशा में जब गुरु की दशा आएगी तो जातक या जातिका के लिए नुकसानदायक हो सकती है। मित्रों आइए अगले उदाहरण पर चर्चा करते हैं। देखिए, दूसरा उदाहरण मैंने लिया है यहाँ पर सिंह लग्न की कुंडली का। अब सिंह लग्न की कुंडली में शनि ग्रह क्योंकि कारक ग्रह नहीं होते, वह कुंडली के छठे भाव और साथ साथ कुंडली के सप्तम भाव के भावपति बनते हैं, क्योंकि मकर राशि कुंडली के छठे भाव के अंदर आएगी, जबकि कुंभ राशि की बात करें तो कुंडली के सप्तम भाव में आएगी। अब शनि ग्रह क्योंकि यहाँ पर अकारक ग्रह बनकर लेकिन नीच राशि के होकर कुंडली के भाग्य भाव में बैठे हुए हैं। मंगल ग्रह की हम बात करें, क्योंकि शनि जो नीच राशि के होते हैं वह मेष राशि में होते हैं और मेष राशि का स्वामी ग्रह यहाँ पर उच्च अवस्था का होकर कुंडली के दसम भाव, छठे भाव के अंदर बैठा हुआ है। अब मंगल ग्रह की चौथी दृष्टि के कारण शनि ग्रह की नीचत, शनि ग्रह की नीचता यहाँ पर भंग भी हो गई है। जिन जातक की ये कुंडली है वह इस समय पुलिस विभाग में काफी उच्च पदस्थ अधिकारी हैं। यानी कहने का तात्पर्य यह है कि शनि ग्रह ऐसा आवश्यक नहीं है कि नीच राशि के हैं तो वह हमेशा खराब फल ही देंगे। देखिए, इसके लिए आपको कुछ पहलुओं पर विचार करना होगा। शनि ग्रह यदि नीच राशि के हैं तो मंगल ग्रह की स्थिति स्वगृही या उच्च राशि की हो, स्वगृही और उच्च राशि की हम बात कर रहे हैं, और शनि की अपेक्षा ज्यादा बलवान होना चाहिए, तो ऐसी स्थिति में शनि ग्रह की दशा अंतर्दशा नीच राशि के होने पर भी सुफलदायी बनती है।
आइए इसे थोड़ा अन्य पहलू के माध्यम से भी हम समझते हैं। देखिए, शनि किसी भी भाव में यदि नीच राशि के होते हैं तो वहां पर अपनी तीसरी दृष्टि और सातवीं दृष्टि और दसवीं दृष्टि से अन्य भावों को देखते हैं। तो आप इनकी तीसरी दृष्टि की बात करें तो तीसरी दृष्टि किसी भी भाव में शनि जब नीच के होते हैं तो इनकी तीसरी दृष्टि कुंभ सॉरी मिथुन राशि पर जाएगी। अब मिथुन राशि जो कि बुध की राशि है, और बुध क्यों है? बुध है शनि के नैसर्गिक मित्र, तो इनकी तीसरी दृष्टि सुफलदायी बनेगी, बशर्ते कि बुध ग्रह किसी भी भाव में खराब स्थिति में नहीं होना चाहिए। यानी बुध ग्रह यदि मजबूत हुए तो शनि की तीसरी दृष्टि भी सुफलदायी बनेगी। इसके अलावा इनकी सातवीं दृष्टि, सीधी सी बात है कि सिंह लग्न की कुंडली में सातवीं दृष्टि जाएगी पराक्रम भाव पर, जहां पर राशि का अंक होगा सात, ठीक है, यानी तुला राशि जो कि शनि की मित्र राशि है। अब शुक्र ग्रह की स्थिति यदि कुंडली के अंदर अच्छी होती है, मजबूत होती है, तो निसंदेह तीसरे भाव के रिजल्ट भी सुफलदायी होंगे। इसके अलावा शनि ग्रह क्योंकि नीच राशि के होकर नवे भाव के अंदर बैठे हुए हैं, तो अपनी दसवीं दृष्टि से अपने ही घर को देखेंगे, यानी स्वगृही दृष्टि को, स्वगृही दृष्टि शनि की यहाँ पर मानी जाएगी। तो शनि की तीसरी, सातवीं और कुंडली के छठे भाव पर जो दसवीं दृष्टि पड़ रही है, तीनों ही सुफल प्रदायक मानी जाएगी। यानी दशा अंतर्दशा के दौरान ये सुफलदायक बनेंगे। लेकिन जिस भाव पर दृष्टि जा रही है उस भाव का स्वामी मजबूत अवस्था का होना चाहिए। यदि वह कमजोर पड़ता है तो ऐसी परिस्थिति में हम ये उम्मीद नहीं कर सकते कि ये शनि की तीसरी दृष्टि या सातवीं दृष्टि या दसवीं दृष्टि यदि जा रही किसी भाव के ऊपर और वहां का स्वामी कमजोर पड़ गया है तो फिर उस भाव में दिक्कतें रह सकती हैं। मित्रों, तीसरा उदाहरण लिया जा रहा है कर्क लग्न की कुंडली का। अब कर्क लग्न की कुंडली में शनि ग्रह नीच अवस्था के होकर कुंडली के दसम भाव के अंदर बैठे हुए हैं। अब क्योंकि शनि ग्रह कुंडली के दसम भाव में नीच अवस्था के हुए हैं, जबकि मंगल ग्रह जो कि उच्च अवस्था के होकर कुंडली के सप्तम भाव के अंदर बैठे हुए हैं, जिन जातक की ये कुंडली है वो इस समय आ, काफी खराब स्थिति में यानी जेल में है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर ध्यान देने वाली बात है कि ऐसा क्यों, क्योंकि यहाँ पर मंगल ग्रह तो उच्च अवस्था के हो गए, ठीक है, लेकिन शनि ग्रह नीच अवस्था के हो गए। तो देखिए, क्योंकि शनि ग्रह फल देते हैं पुराने कर्मों के आधार पर। अब मंगल क्योंकि उच्च अवस्था के होकर बैठे हुए हैं सप्तम भाव। अब सप्तम भाव क्या है? वैवाहिक दाम्पत्य जीवन का भाव, ठीक है, यानी वैवाहिक सुखों का भाव है। अब यदि मंगल उच्च अवस्था के होकर कर्म भाव के अंदर होते हैं या किसी शुभ भाव के अंदर होते हैं तो वहां पर जातक मंगल के बल के कारण अपने जीवन में तरक्की पाता है और जिन जातक की कुंडली उन्होंने जीवन में तरक्की पाई भी, लेकिन क्योंकि ये व्यापार भाव है तो व्यापार में ये मंगल ग्रह यहाँ पर तरक्की विशेष रूप से जातक को देते हैं। हालांकि मंगल की चौथी दृष्टि के कारण शनि का नीचत्व भी भंग हो गया है, लेकिन अब क्योंकि शनि एक कर्म प्रधान ग्रह है, आपके कर्म अच्छे यदि रहते हैं तो निसंदेह शनि की दशा अंतर्दशा सुफलकारी बनती है। लेकिन यदि कर्मों में न्यूनता बनी रहेगी, यानी कर्म यदि खराब हुए तो शनि की तीसरी दृष्टि, क्योंकि कर्म भाव में शनि बैठे हुए हैं, यहाँ की तीसरी दृष्टि इनकी जाएगी कुंडली के बारहवें भाव पर, जहां से हम जेल यात्रा का विचार प्रमुख रूप से करते हैं, या फिर कह सकते हैं कि खर्चों का विचार करते हैं या अस्पताल का विचार करते हैं, ठीक है, ये चीजें देखी जाएंगी।
या विदेश का विचार करते हैं। अब कहने का तात्पर्य यह है कि शनि ग्रह जब नीच अवस्था के बैठे हुए हैं, जब दशा अंतर्दशा के दौरान आएंगे, तब आपको यहाँ पर बारहवें भाव में जो राशि का अंक लिखा होगा, यानी सीधी सी बात है इस कुंडली की हम बात करें तो यहाँ पर राशि का अंक आएगा तीन, यानी बुध होगा, ठीक है, यानी मिथुन राशि होगी और बुध इसके भावपति होंगे, स्वामी होंगे। अब बुध की स्थिति आपको देखना है, बुध यदि कुंडली में मजबूत होकर स्वगृही होकर बैठे हुए हैं, मजबूत होकर बैठे हुए हैं, या बारहवां भाव शुभ ग्रहों के प्रभाव में आ गया है तो नकारात्मक फल नहीं मिलेंगे या कमी देखने को मिलेगी, या पूर्व के कर्म यदि अच्छे रहे तो निसंदेह दशा अंतर्दशा के दौरान विशेष लाभ भले ही ना मिले, लेकिन कम से कम अशुभ प्रभाव भी फिर नहीं मिलेंगे, या कह सकते हैं कि उनमें न्यूनता देखी जाएगी। तो कहने का तात्पर्य इन तीन उदाहरणों के माध्यम से इतना था कि शनि यदि नीच के हुए हैं तो मंगल की स्थिति मजबूत होना चाहिए, पहली चीज। और जिन भाव पर शनि की दृष्टि जा रही है उन भाव के स्वामी की स्थिति यदि कुंडली में मजबूत हुई और कर्म विशेष रूप से अगर अच्छे रहे तो नीच के शनि भी अच्छा फल देते हैं। और आखिरी के ये तीसरा उदाहरण जो हमने लिया नीच के शनि से संबंधित, तो इसमें आपने देखा कि जिन ग्रह, जिन जातक की कुंडली है वो इस समय समस्याओं में है। क्यों है? क्योंकि जैसे ही उनको शनि की महादशा लगी तो समस्या में घिर गए, ठीक है। तो निर्भर करेगा कर्मों के ऊपर, विशेष रूप से निर्भर करेगा जिस भाव पर दृष्टि जा रही है उसके स्वामी की स्थिति पर। मित्रों आइए अब बात करते हैं उच्च के शनि के विषय में। देखिए नीच के शनि को हमने जाना, तो क्या उच्च के शनि खराब फल देते हैं या अच्छा फल भी देते हैं, या क्या केवल अच्छा फल ही देंगे या खराब फल नहीं देंगे, तो इसे समझते हैं। देखिए शनि ग्रह इस कुंडली में तुला लग्न की कुंडली है ये। अब तुला लग्न की कुंडली में शनि ग्रह उच्च अवस्था के बैठे हुए हैं। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं कि शनि ग्रह के पास कुंडली का चतुर्थ भाव है और कुंडली का पंचम भाव है, क्योंकि चतुर्थेश और पंचमेश बनते हैं। तो तुला लग्न की कुंडली में शनि महाराज बेहद शुभ ग्रह माने जाएंगे, क्योंकि एक केंद्र का घर इन्हें मिला हुआ है, एक त्रिकोण का घर मिला हुआ है। तो जिन भी लग्न की कुंडली में शनि ग्रह के पास एक केंद्र का घर हो, एक त्रिकोण का घर हो, उसमें सामान्यतः अपनी दशा अंतर्दशा में ये अच्छा फल देते हैं। विशेष रूप से तुला लग्न की कुंडली में और वृषभ लग्न की कुंडली में, दोनों को ही आज हम समझने वाले हैं। देखिए अब यहाँ पर शनि ग्रह क्योंकि उच्च अवस्था के होकर लग्न में बैठे हुए हैं, तो शश नामक एक पंच महापुरुष योग का इन्होंने निर्माण कर दिया, क्योंकि लग्न में आ गए हैं। अब देखिए यहाँ पर इनकी तीसरी दृष्टि पराक्रम भाव पर होगी। अब यहाँ पर राशि का अंक लिखा मिलेगा आपको नौ, यानी गुरु की राशि होगी। इसके अलावा अपनी सातवीं दृष्टि से ये कुंडली के सप्तम भाव को देखेंगे, जहां पर राशि का अंक होगा एक। इनकी द, अपनी इनकी जो दसवीं दृष्टि होगी वह होगी कुंडली के दसम भाव पर, जहां पर राशि का अंक लिखा मिलेगा आपको चार, ठीक है, यानी कर्क राशि होगी। अब शनि ग्रह अपनी दशा अंतर्दशा में फल कैसा देंगे इसे समझते हैं। देखिए शनि ग्रह की दशा अंतर्दशा के दौरान अच्छे फल मिलेंगे, विशेष रूप से भूमि भवन वाहन का लाभ जातक को जीवन काल के दौरान मिल पाएगा, शिक्षा का लाभ, संतान का लाभ जातक को जीवन काल के दौरान मिल पाएगा। तुला लग्न की कुंडली में विशेष रूप से योग कारक ग्रह होने के कारण ये अच्छा फल देंगे, इसमें कहीं भी कोई संदेह नहीं होना चाहिए, जीवन का स्तर ऊंचा उठेगा। ये बात हमने की चतुर्थ भाव, पंचम भाव और लग्न के विषय में। जातक का स्वभाव गंभीर होगा, सोच विचार कर बोलने वाला होगा, ऐसा प्रभाव शनि देते हैं। लेकिन अब यहाँ पर मान लीजिए कि लग्न पर किसी खराब ग्रह का प्रभाव पड़ रहा है या किसी अच्छे ग्रह का प्रभाव पड़ रहा है तो उनका रिजल्ट भी देखने को मिलेगा। केवल हम बात कर रहे हैं अभी शनि के विषय में, तो हाँ शनि लग्न का लग्न का रिजल्ट और चतुर्थ भाव का और पंचम भाव का रिजल्ट अच्छा देंगे, लेकिन आपको ये देखना होगा कि इनका दृष्टियों का फल कैसा होगा। देखिए, क्योंकि शनि की तीसरी दृष्टि पराक्रम पर होगी, अब यहाँ पर राशि आ गई गुरु की, ठीक है। अब जातक को ये लापरवाह भी बना सकते हैं, ठीक है। जातक का व्यवहार लापरवाही पूर्ण हो सकता है, यानी कहने का तात्पर्य है कि जातक को लापरवाही कार्यों में नहीं बरतनी चाहिए, क्योंकि शनि शत्रु दृष्टि से कुंडली के पराक्रम भाव को देख रहे हैं। लेकिन जातक यदि लापरवाही ना बरते, कर्मों को लग्न पूर्वक यदि करे तो निसंदेह जीवन में सफलता प्राप्त हो पाएगी। लेकिन आपको ये देखना होगा कि गुरु की स्थिति क्या है। यदि गुरु ग्रह कुंडली के किसी भी शुभ भाव में स्वगृही, मित्रगृही या उच्च राशि के होकर यदि बैठ जाएं, स्वगृही का होने में तो थोड़ा दिक्कत रह सकती है, क्योंकि यदि मान लीजिए शनि स्वगृही होते, सॉरी गुरु स्वगृही यदि होते हैं तो पराक्रम भाव में होंगे और शनि से दृष्ट हो गए, शनि से दृष्ट होने के कारण गुरु के प्रभाव में कहीं ना कहीं कमी देखी जाएगी, यानी धन इत्यादि को बचाने में जातक को समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है, आर्थिक समस्याएं थोड़ी बहुत रह सकती हैं। लेकिन मान लीजिए कि गुरु की दृष्टि शनि पर पड़ जाए और शनि की दृष्टि गुरु पर ना पड़े तो कहीं ना कहीं शुभता में वृद्धि होगी। यानी कहने का तात्पर्य है कि गुरु उच्च अवस्था के हों या फिर गुरु मजबूत होकर किसी स्वभाव के अंदर हो और शनि की दृष्टियां उन पर नहीं हो, लेकिन गुरु की दृष्टि यदि शनि पर पड़ जाती है तो फिर जातक बिल्कुल पराक्रमी होगा और पराक्रम के माध्यम से जीवन में सब कुछ हासिल कर पाएगा। शनि की सातवीं दृष्टि कुंडली के सप्तम भाव पर होगी। अब क्योंकि शनि खुद उच्च के हैं, लेकिन सप्तम भाव में राशि का अंक एक आ रहा है, यानी मंगल की राशि आ रही है, तो मंगल ग्रह शनि के द्वारा दृष्टि ना हो और मंगल की दृष्टि यदि शनि पर पड़ जाए या शनि मंगल ग्रह किसी भी भाव में मजबूत होकर बैठे हुए हों तो सप्तम भाव से संबंधित अच्छे फल जातक को जीवन काल के दौरान देखने को मिल सकते हैं। इसके अलावा शनि ग्रह क्योंकि लग्न में बैठकर दसम दृष्टि से कुंडली के दसम भाव को देखेंगे, यानी कर्क राशि होगी, यानी चंद्रमा की राशि को देखेंगे, तो मानसिक चिंता इत्यादि को ये बताते हैं। कहीं ना कहीं कार्यों में विलंब हो, इस बात की तरफ ये संकेत करते हैं। यदि जातक की कुंडली में शनि ग्रह शुभ अवस्था में होते हैं तो जातक कर्मठ होगा, स्वाभिमानी होगा, परिश्रम के दम पर जीवन में तरक्की अर्जित करता है। लेकिन मान लीजिए शनि ग्रह किसी की कुंडली में अशुभ स्थिति में हो जाए, अशुभ स्थिति का तात्पर्य यह है कि नीचत्व भंग ना हो और जिस राशि में शनि नीच के होते हैं, जैसे कि मेष राशि में, और मंगल की स्थिति कुंडली के अंदर खराब हो जाए तो ये अशुभ स्थिति मानी जाएगी। और विशेष रूप से अकारक लग्न हो, जैसे कि कर्क लग्न, सिंह लग्न, ठीक है, इसके अलावा आपका धनु लग्न, मीन लग्न, तो इन लग्नों में शनि ग्रह अकारक होते हैं। यदि अकारक होने के बाद ये नीच राशि के हो जाएं और मंगल की स्थिति कुंडली के अंदर खराब हो तो दशा अंतर्दशा के दौरान कुछ कष्ट की स्थिति बन सकती है। जातक आलसी किस्म का, लापरवाह किस्म का हो, ईर्ष्यालु किस्म का हो, झूठ बोलने इत्यादि में विश्वास रखे या झूठ स्पष्ट रूप से ना बोले तो आंतरिक ईर्ष्या रखे, खर्चीले किस्म का हो, इस प्रकार की संभावनाएं बनती हैं। अब किसी भी लग्न की कुंडली में ध्यान रखें कि शनि ग्रह की दृष्टि यदि चंद्रमा के ऊपर पड़ जाती है, ठीक है, चंद्रमा के ऊपर शनि ग्रह की दृष्टि पड़ जाती है या चंद्रमा की स्थिति कुंडली के अंदर खराब हो और शनि से युत हो या दृष्ट हो, तो ऐसी स्थिति में साढ़े साती के दौरान जातक को मानसिक कष्ट हो या चंद्रमा जिन भावों के कारक ग्रह बने उनसे संबंधित दिक्कतें हों या चंद्रमा माता के कारक, मन के कारक हैं, घर के सुखों के कारक हैं, तो इनमें कहीं ना कहीं व्यवधान आए, इस प्रकार की स्थितियां बनती हैं। लेकिन अक्सर ऐसा देखा गया है विश्लेषण के दौरान कि यदि शनि और चंद्रमा की युति ना हो या शनि के द्वारा चंद्रमा दृष्ट ना हो, यानी चंद्रमा पर शनि की दृष्टि ना पड़ रही हो, तो साढ़े साती का प्रभाव कम रहता है। ठीक है, अब मैं ये नहीं बोलूँगा कि बिल्कुल नहीं रहेगा, लेकिन कम देखा जाता है। मित्रों, शनि और चंद्रमा जब कभी भी कुंडली में एक साथ बैठ जाते हैं तो क्या होगा? नकारात्मक विचार जातक को परेशान कर सकते हैं। दशा अंतर्दशा के दौरान विशेष रूप से देखना होगा आपको ये। और शनि जब चंद्रमा के साथ बैठते हैं तो माता के स्वास्थ्य में परेशानी होना या घर के सुखों में कमी होना, इस प्रकार की स्थितियां देखी जाती हैं। इसके अलावा आपको देखना होगा कि शनि चंद्रमा यदि युति बनाकर साथ में बैठे हुए हैं तो किस भाव में बैठे हुए हैं। ये भाव काफ़ी महत्वपूर्ण है। जिस भाव में बैठेंगे उस भाव से संबंधित कोई ना कोई दिक्कत या परेशानियां की तरफ ये सूचना देते हैं। लेकिन उसमें जो राशि का अंक लिखा है जहां पर ये युति बनाकर बैठे हैं उसके स्वामी की स्थिति क्या है। यदि वह कुंडली में मजबूत हो और जहां पर शनि चंद्रमा की युति हो वहां पर किसी शुभ ग्रह जैसे गुरु इत्यादि का प्रभाव हो, यानी गुरु की दृष्टि पड़ जाए, तो इसमें नकारात्मक चीज़ों में कमी आती है, दिक्कतों में फिर कमी आती है। अब शनि चंद्र जब साथ में बैठेंगे तो सीधी सी बात है, यदि कोई व्यक्ति मानसिक रूप से परेशान होगा तो किसी न किसी कार्य में, जिस भी कार्य को वो करेगा उसमें कहीं ना कहीं उसे दिक्कत परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। इसके अलावा शनि और सूर्य की युति की बात करते हैं। देखिए, शनि और सूर्य आपस में नैसर्गिक रूप से शत्रु ग्रह हैं। यदि ये दोनों आपस में साथ में बैठते हैं तो क्या होगा? तो देखिए, शनि और सूर्य जब साथ में बैठेंगे तो पिता के साथ जातक के मतभेद रह सकते हैं। संघर्ष के बाद सफलता के योग बनते हैं। काफ़ी संघर्ष करना पड़ेगा, आत्मविश्वास इत्यादि में कमी देखी जाएगी, नेतृत्व इत्यादि में कमी देखी जाएगी, नौकरी इत्यादि का कार्य कर रहा है तो देरी का सामना उससे करना पड़ सकता है, ये चीज़ें हो सकती हैं। अब क्योंकि शनि मजदूर वर्ग के कारक हैं, परिश्रम के कारक हैं, लेकिन जातक यदि परिश्रम करते रहे तो निसंदेह देर सवेर जातक को सफलता मिल जाती है, विशेष रूप से छत्तीस वर्ष के पश्चात। इसके अलावा शनि चंद्रमा सॉरी शनि और सूर्य जब साथ में बैठते हैं तो जातक को ज़्यादा से ज़्यादा आध्यात्मिक बनने का प्रयास करना चाहिए, पिता का सम्मान करना चाहिए, तो फिर जातक जीवन काल में सफलता अर्जित कर पाते हैं। लेकिन हाँ, ये स्थिति संघर्ष की स्थिति जरूर मानी जाएगी, जीवन में संघर्ष को ये बताती है। अब आइए बात करते हैं शनि मंगल की युति के विषय में। देखिए, शनि और मंगल जब कुंडली में एक साथ बैठते हैं तो ये युति सामान्यतः किसी भी दृष्टि से ठीक नहीं कही जा सकती। इसे अकस्मात योग या द्वंद्व योग के नाम से जाना जाता है। अब इसका मतलब ये नहीं कि इसके हमेशा खराब रिजल्ट ही मिलेंगे। देखिए, शनि मंगल की युति जब बनती है तो जातक टेक्निकल माइंडेड होता है, यानी जातक तकनीकी विद्या का जानकार होगा या तकनीकी क्षेत्र में सफलता प्राप्त कर पाएगा। हालांकि स्थायित्व प्राप्त करने में जातक को देरी का सामना करना पड़ता है, करना पड़ेगा, क्योंकि शनि 36 वर्ष के बाद और मंगल की बात करें तो 28 वर्ष के पश्चात जीवन में सफलता प्रदान कर पाएंगे। यदि शनि मंगल की युति पर किसी शुभ ग्रह का प्रभाव पड़ जाए, जैसे कि शुक्र का प्रभाव पड़ जाए या फिर गुरु की दृष्टि का प्रभाव पड़ जाए, तो कहीं ना कहीं अशुभ प्रभाव में कमी देखी जाएगी। शनि मंगल की युति वाले जातक में एक चीज़ सामान्यतः देखी गई है, वो ये कि इनका डबल स्टैंडर्ड होता है, यानी दो प्रकार का व्यवहार देखा जा सकता है। कई बार तो कार्यों में बहुत जल्दबाजी करेंगे ये और कई बार लापरवाही करेंगे। तो आपको ध्यान ये रखना है कि ना तो लापरवाही करना है, ना जल्दबाजी में काम करना है, यानी आपको सोचे समझे ढंग से विस्तार, सोचे समझे ढंग से प्लानिंग करके कार्य कार्यों को करना है, ठीक है। और किसी भी प्रकार के जल्दबाजी के निर्णय से बचना है, क्योंकि जल्दबाजी करेंगे तो नुकसान उठाएंगे और लापरवाही करेंगे तब भी नुकसान उठाएंगे। तो ना तो जल्दबाजी करना है और ना ही लापरवाही करना है। आइए बात करते हैं शनि और बुध की युति के विषय में। देखिए, शनि और बुध की युति को व्यापार योग के नाम से जाना जाता है। जब ये दोनों साथ में बैठेंगे तो सीधी सीधी बात है कि जातक की गहरी सोच होगी, शिक्षा के क्षेत्र में या फिर किसी लेखन इत्यादि के क्षेत्र में जातक को सफलता प्राप्त हो जाती है। लेकिन दोनों ग्रह शुभ अवस्था के होने चाहिए, कोई भी ग्रह कम से कम नीच अवस्था का नहीं होना चाहिए। शनि और गुरु की बात कर लेते हैं। शनि और गुरु की युति जब किसी भी भाव के अंदर बनती है तो शिल्प कला में जातक प्रवीण होगा, धीमी गति से तरक्की करेगा, लेकिन तरक्की करेगा अवश्य, ठीक है। संतान का सुख, शिक्षा का सुख, शिक्षा का लाभ यानी किसी न किसी रूप में जातक को मिल जाएगा। जातक कर्मठ होगा, धनवान होगा, मान सम्मान अच्छा होगा, शुद्ध आचरण जातक का हो सकता है, विशेष रूप से जब कभी भी शनि और गुरु की युति पर किसी अशुभ ग्रह का प्रभाव नहीं होना चाहिए। हालांकि शनि और गुरु की युति जब सांस बनेगी कुंडली के अंदर तो ये सामान्यतः अच्छी तो नहीं कही जा सकती, क्योंकि कहीं ना कहीं गुरु से संबंधित चीज़ों में जातक को या तो देरी का सामना करना पड़ेगा या थोड़ी बहुत परेशानियों का सामना भी उसे करना पड़ सकता है। अब यदि शनि और शुक्र की युति की बात करते हैं, देखिए शनि और शुक्र जब कभी भी कुंडली में एक साथ बैठते हैं, वैसे तो हैं ये दोनों मित्र ग्रह, लेकिन अब ये दोनों जब साथ में बैठेंगे तो व्यसन योग का निर्माण करते हैं। अब व्यसन का तात्पर्य ये नहीं है कि कोई नशे इत्यादि की चीज़ ही जातक ले, व्यसन का तात्पर्य ये है कि कोई ना कोई बुरी आदत भी हो सकती है वह, ठीक है, और इसके अलावा बुरी संगत भी हो सकती है। तो इस प्रकार से भी आप इसे ले सकते हैं। शनि शुक्र की युति को वैवाहिक दृष्टि से ठीक नहीं कहा जा सकता, ठीक है, देवहार्य योग का निर्माण ये करता है, लेकिन पूरी बात को सुनना होगा। शनि शुक्र यदि साथ में किसी बैठे हुए हैं तो ये देवहार्य योग बनता है, ये बात सच है, लेकिन आपको देखना होगा सप्तम भाव के स्वामी की स्थिति। सप्तमेश यदि कुंडली के अंदर मजबूत हो, सप्तम भाव पर शुभ ग्रहों का प्रभाव हो तो ऐसा नहीं होता, लेकिन यदि सप्तम भाव और सप्तमेश भी पीड़ित हो, सप्तम भाव पर अशुभ ग्रहों का प्रभाव हो, और शनि और शुक्र की युति लग्न भाव के अंदर या किसी भी अशुभ भाव के अंदर बैठ जाए, हालांकि लग्न भाव अशुभ भाव नहीं होता, लेकिन किसी भी भाव के अंदर शनि शुक्र की युति बने और सप्तम भाव और सप्तमेश पीड़ित हो, तो हाँ, इस बात की एक आशंका जरूर बनी रहती है। आइए बात करते हैं शनि और राहु की युति के विषय में। देखिए, शनि और राहु की युति को शापित योग के नाम से जाना जाता है, इसे ठीक नहीं कहा जा सकता। जीवन में संघर्ष की स्थिति बनती है, ठीक है, जातक को नकारात्मक विचार परेशान कर सकते हैं, ठीक है, और रोग इत्यादि बने रहना या कई बार रोग पकड़ में ना आना, ठीक है, शत्रु ज़्यादा हो जाना, इस प्रकार की स्थितियां बनती हैं। जब कभी भी शत्रु की बात चल रही हो तो आप कुंडली के छठे भाव, छठे भाव के स्वामी की स्थिति देखें। रोग इत्यादि की बात चल रही हो तो लग्न और लग्नेश की स्थिति देखें, सूर्य की स्थिति पर जरूर विचार करें। इसके अलावा मान लीजिए कि आर्थिक उतार चढ़ाव की बात चल रही हो, यानी शनि राहु की युति बनेगी तो सीधी सी बात है शापित योग बनेगा, कहीं ना कहीं आर्थिक परेशानी भी रह सकती है। लेकिन जब आर्थिक समस्याओं की बात चल रही हो तो धनेश और लाभेश की स्थिति और धन भाव और लाभ भाव की स्थिति भी देखें और साथ साथ गुरु की स्थिति भी देखें। शनि और केतु की युति की चर्चा कर लेते हैं। देखिए, शनि और केतु जब साथ में बैठते हैं तो ये भी एक शापित योग का निर्माण करते हैं। जीवन में संघर्ष की स्थिति बनी रहती है, भाषा अमर्यादित रह सकती है जातक की, तो भाषा पर नियंत्रण रखना चाहिए। इसके अलावा जातक को नकारात्मक विचारों से बचना चाहिए। तो कहने का तात्पर्य है कि शनि ग्रह जब किसी भी ग्रह के साथ बैठते हैं तो अलग-अलग फल उत्पन्न करते हैं, लेकिन जिस ग्रह के साथ बैठे हुए हैं और जिस ग्रह के साथ शनि महाराज बैठे हुए हैं और जिस राशि में बैठे हुए हैं तो उस राशि के स्वामी की स्थिति चेक करना जरूरी है। यानी मान लीजिए शनि चंद्र की युति मेष राशि में बन रही है, ठीक है, तो आप मेष राशि में मंगल की स्थिति आप देख लीजिएगा कि मंगल कुंडली में शुभ अवस्था में बैठे हुए हैं और शनि चंद्र पर यदि शुभ ग्रह का प्रभाव पड़ गया है उदाहरण के लिए, ठीक है, तो क्या होगा, नकारात्मक प्रभाव में फिर कमी देखी जाएगी। मित्रों आइए अब बात करते हैं शश योग के विषय में। देखिए, शश नामक एक पंच महापुरुष योग शनि ग्रह के द्वारा बनाया जाता है। जब कभी भी शनि ग्रह स्वगृही यानी मकर राशि के होकर या कुंभ राशि के होकर या उच्च राशि के होकर यानी तुला राशि के होकर केंद्र के घरों में या त्रिकोण के घरों में बैठ जाए, विशेष रूप से लग्न भाव में, चतुर्थ भाव में और दसम भाव में, सप्तम भाव को हम छोड़ देते हैं थोड़ा सा, यानी शश महापुरुष योग लग्न में, चतुर्थ में और दसम भाव के अंदर बने और विशेष रूप से वृषभ लग्न और तुला लग्न, तो इन लग्नों में शश महापुरुष योग के काफी अच्छे रिजल्ट देखे जा सकते हैं अपनी दशा अंतर्दशा के दौरान। क्योंकि जिन लग्नों में ये कारक होते हैं, विशेष रूप से वृषभ लग्न और तुला लग्न, क्योंकि वहां पर इनके पास एक केंद्र का घर भी होता है, एक त्रिकोण का घर भी होता है, ठीक है, और ये तुला राशि में यदि लग्न में, चतुर्थ में और दसम में भेट जाए तो शश नामक एक पंच महापुरुष योग का निर्माण करते हैं। अब ध्यान रखें कि शश नामक पंच महापुरुष योग दशा अंतर्दशा के दौरान अच्छा फल देगा, जीवन में तरक्की देगा, लेकिन जातक को विपरीत वर्ग के प्रति थोड़ा सचेत रहने की आवश्यकता रहती है। यानी पुरुष है तो स्त्री वर्ग से, स्त्री है तो पुरुष वर्ग से सचेत रहने की आवश्यकता रहती है, क्योंकि जातक की या जातिका की ये विपरीत के प्रति आसक्ति को बढ़ाने वाला ये योग कहा जाता है, ठीक है। यदि यहाँ से बचे तो निसंदेह जीवन काल में जातक को ये तरक्की अवश्य देंगे, दशा अंतर्दशा सुफलदायी बनेगी। लेकिन फिर भी आप ये जरूर देख लीजिएगा कि जिन भावों पर दृष्टि जा रही है उन भावों के स्वामी की स्थिति कुंडली के अंदर शुभ हो और मजबूत हो तो उन भावों से संबंधित भी अच्छे रिजल्ट मिल सकते हैं, इस बात की संभावना बनती है।
मित्रों, कार्यक्रम ज्ञानवर्धक लगा हो तो लाइक करें, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब भी करें। धन्यवाद।